तेस्ट भी हेल्थ भी खुश्यां भी यह जरूर आपने कहीं ना कहीं किसी अड़ुटाइजमिंट में सुना होगा थीवी में रेडियो में यह किसी और चैनल पर बट टेस्ट के अगर बात करें तो टेस्ट तो I'm sure कि है बट क्या हेल्थ और खुशियां भी यह चीजें हमें देती हैं जैसा कि वो लोग इसको इंडोर्स करते हैं उन अड़टाइजमिंट के जरिए तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे अपनी इस वीडियो में क्या अड़टाइजमिंट जो चीजें कहकर पर्मोट करते हैं क आज मैं कुछ आपके साथ 6 ऐसे facts के बारे में बात करूंगी जो आपके लिए जानना बहुत जरूरी है और वीडियो को end तक जरूर देखिए का बिकुस वीडियो के end में I share some tips जिनको आफ फॉलो कर सकते हैं आपने मर्जी के products को खरीबने के लिए तो सबसे पहले मैं बात करूंगी शुगर फ्री प्रड़क्ट के बारे में तो अगर आपने से कोई भी वेट लॉस जर्नी में है या डाइबोटिक है तो must be they must be attracted by the word sugar free या no sugar अगर किसी भी प्रड़क्ट में शुगर नहीं है या शुगर फ्री है तो आपको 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 अगर उसी प्रड़क्ट को टेस्ट किया तो कभी आपने देखा है कि उसमें मीठी का आपको एपसंस लगे और अगर उसी प्रड़क्ट को आप क्लोजली मॉनिटर करोगे उसकी न्यूट्रिशनल फैक्ट की तरफ जाके देखोगे बिकुस शुगर के 61 नेम्स होते है अग तो हनी है उसमें यह हाई फ्रक्टोस कॉन सिरफ है यह माल्त है यह यह तेक्स्ट्रिन है नहीं तो अल्कोहल शुगर जैसे की मैल्टिटल यह स्वार्बिटल यह कुछ ऐसे नाम है यह इन प्लेस ऑफ शुगर उन्होंने मैंशन करे होते हैं जैसे की सबको पता है की ट्रांसफेर्स है यह तो कोई भी आप मार्केट से चिप्स का पैकिट लेकर आते हैं या रिफाइंड वाटल लेकर आते हैं तो उसके पीछे अगर आप अभी चेक करोगे तो यह फाइंट अवर्ट रांसफेर्स जैसे की सबको पता है की ट्रांसफेर्स हाइवाब अधर दिसके आप ठ्रांसफेर्स इन अधर वीडियो आसो की ट्रांसफेर्स अरलेकर लेकर प्रियो नहीं पूर्शी के लिए रिस्पोंसीबल होते हैं और जिपने घो जो पूसेस्ट फूद आइटम्स है नवी के अंद hydrogenated करके form करते हैं trans fats को तो जिस भी प्रडक्स के अंदर अगर partially hydrogenated oils लिखा है या vegetable hydrogenated oils लिखा है या shortening लिखा है तो that means the products contain the trans fats one thing and the second thing is like FDA food and drug administration की कुछ rules के accordingly companies वाले हैं जिनके अंदर पर serving में अगर 0.5% से कम का trans fats use किया गया है तो they are allowed to write no trans fats मतलब कि अगर अपनी serving से आप थोड़ा सा भी जयादा trans fats खा रहे हैं तो definitely you are like spoiling your LDL, you are losing your HDL, increasing your LDL level जो के directly आपकी heart health से related हैं so please be aware of all these things and don't go for zero trans fats or like no trans fats processed so the third point is all natural real ingredients real fruits यह हम तीन कुछ ऐसे words हैं जो अकसर हर advertisements चाहे हो jams की हो यहां fruits की हो sorry juices की हो यहां ketchups की हो ऐसे लोगों को बच्चों को खास करके attraction के लिए यह चीज़े पेरेंट्स को बहुत अदा आदा रहते हैं यहां हम अपने बच्चों को रेजिमेंट जूसेज ले रहे हैं तो चलो यहां बच्चों का विटमिन C लेवल अगर बच्चे बहुत ही चूज़े हैं फूट्स नहीं ले रहे हैं तो यह बिव दम अरियल जूसेज ट्रॉपिक अना जूसेज यहां जितने भी और जैम्स मिल रहे हैं फूट की जैम्स मिल रहे हैं यहां वाइटमिन C रिच टैंक है यहां कुछ ऐसे प्रड़क्स हैं इसली बट हरानी की बात यह है कि they not even contain a natural fruits they all are loaded with preservatives, sweeteners and artificial sugars और FDA की कोई भी guidelines नहीं है उनको FDA has not given any guidelines to the companies अगर कोई भी company artificial sweeteners or synthetic colors के साथ product promote कर रहे हैं अपना natural sugars के साथ तो they are free to do this. So, you are the judge. You can judge कि उसमें natural fruits या natural sugars या vitamin C और especially आज COVID-19 के time में अगर वो immunity के साथ इन चीजों को जोड रहा है तो you can see कि आप कितना गलत कर रहे हैं अपनी health के साथ इन preservatives और artificial colors को real food के नाम से खरीद के. So, I don't recommend this kind of ready-made fruits, juices and any kind of thing to any of the patient. So, I suggest you don't buy all these kind of products. So, fourthly I am discussing about multi-grain or whole wheat. So, you might be looking at कि मुझा हमें कुछ ऐसी cookies या biscuits या breads ऐसी मिल जाएं जो whole grain हो या जिसमें multi-grain हो. So, we are buying on the daily basis multi-grain bread या brown bread but I am sorry to say this कि ये सारे products भी highly processed होते हैं. पहले तो इसमें high quality के multi-grain use ही नहीं होते हैं. First thing. And second thing, अगर वो use भी करते हैं इसमें multi-grain को तो वो इतना processed हो जाते हैं कि उसमें nutrition ना के बराबर हो जाते हैं. One thing. And the second thing is like brown bread के बारे में अगर मैं बात करूँ तो तो यार जस्त अ caramelized version of white bread. तो उनके अंदर क्योंकि उनको soft और उनको वो texture देने के लिए उनकी processing बहुत ज़्यादा करी जाती है. Processing में ही उनकी सारी nutrition लॉस्ट हो जाती है. So, they are no longer white bread and multi-grain. And अगर मैं कुकी की बात करूँ, कुछ भी digestive biscuits है या any other biscuits they are promoting their products. ये कैकर की इसमें 0% मैदा है. अगर आप उनके contents को देखेगा, you'll surprised to see की they are loaded with मैदा only. So, they are no fiber rich and no multi-grain rich products. So, you are the better judge to judge about what you are buying. So, the fifth fact is are you looking for fat-free products, low-carb products, or light numkis, or diet numkis, then this point should be for you only. Low-fat products which you market में बिक रहे हैं, basically वो low-fat को high-sugar में रिप्लेस कर रहे हैं just to reduce their cost of the product. One thing, and if you are looking for low-carb product, तो there is nothing like no-carb because अभी आज के ताइम में low-carb का बहुत बहुत जादा trend चल रहा है और if anybody wants to reduce their weight तो they are looking for low-carb products. But there are no such product is available like a no-carb. So, ये marketing funda है only just to attract the customers. अगर हम लाइट नमकीन की बात करें या जो डाइट नमकीन की बात है no doubt if you are looking for लाइट नमकीन और डाइट नमकीन तो उसमें, according to the FDA guidelines one-third amount of calories कम होती हैं as compared to regular diet regular food products और अगर fats की बात करो तो 50% less fats होता है in सब प्रोसेस्ट इन सब प्रोसेस्ट प्रोड़क्स के अंदर whosoever has mentioned low-fat or low-carb products so, अगर हम calories or fats को side पे छोड़ दे तो वो replace कर देते हैं taste enhancers, colors and emulsifiers, all these things और इसी की वज़ा से अगर हम light product भी खाते हैं उसके बाद यू बस्ट आप फील की आप हैवियर क्यों फील करते हैं although कि आप में light numb की नी खाया है उसके बाद आप heavier feel करते हो reason यह है कि उनोंने जो उसके अंदर colors or emulsifiers or taste enhancers so use किये हैं उसी की वज़ा से वो product no longer a light or a diet product the last fact that I am going to discuss with you because you are so happy कि आपके favorite noodles याँ आपका favorite milk powder याँ आपके oils they are enriched with vitamin A, D, E, C they are loaded with zinc, iron and calcium कुछ ऐसी ही तरीकों से प्रमोट कर रहे हैं आजकल हमारी companies TV के अंदर advertisement के जरीए but कि सच में वो fortified होती है yes they are fortified with these kind of minerals but जो basic product है जिसको कि वो fortified कर रहे है वो ही इतना processed हो के they are like empty nutrient product so अगर जो product इतना processing के बाद जिसके खुद के अंदर ही nutrition नहीं है उसको अगर fortified किया भी गया है तो उसमें अंदर जो भी इस तरीके से वो fortified किया गया है vitamin A से या D से या E से तो वो हमारी body उसको absorb नहीं करती है because lack of nutrient product के अंदर जो base था अगर वही एक best product नहीं है तो उसका fortification भी उसको help कर नहीं करेगी so you need to be take a supplement in a balanced form so अगर इस तरीके से हम अपने supplements लेंगे भी through fortification so they are not going to help us so this is the high time that you should be aware of all these things so अभी आप confused होगे होगे कि मैने ये सब तो बता दिया कि ये facts है ये लेना चाहिए ये नहीं लेना चाहिए ये ऐसे करना चाहिए तो you must be very confused कि अभी क्या किया जै so don't get worry I'll share some tips with you जिनको देखके आप products को ले सकते है because we have to depend on those products तो हम वो products ऐसे क्यों नहीं लेकर आए जिसके लिए हम अपने आपको कही नहीं हमें satisfaction रहे कि हम भर में अच्छा product लेकर आए अपमें अच्छा product लेकर आए whether it is chocolate whether it is oil one thing उसमें आपने क्या देखना है you need to check the ingredient list सबसे पहले किसी भी product के पीछे ingredient list लिखी होती है ingredients में सबसे पहले तो यह चीज़ देखे कि ingredients के list बहुत जादा बड़ी जिस product में होगी that means they have used more chemicals and more taste enhancers and agents and any other things ठीक है जिसमें कम जिस product के अंदर कम से कम ingredients होंगे that is the best product number two पहले तीन products की list को अच्छे से पढ़िए अगर जो भी product suppose आपने you have अपने चॉकलेट खरी दिया तो अगर चॉकलेट के अंदर पहला जो product है अगर वो शुगर ही लिखा हुआ that means that's a wrong product because chocolate खरीते के time पहला word chocolate होना चाहिए कि उसके अंदर वही जो है जिस के लिए हमने वो product खरीदा है specifically वही यूज करा है तो first three जो है series wise अगर देखा जाए हम उसको first second में जो third तक जो 3 main ingredients आते है अगर वो आपको जो product ले रहे हो जो चीज देखके अगर वही mention किया हुआ है then you can take that product second thing and the third thing is you need to be very careful कि उसके अंदर बहुत सारे chemicals enhancers के name जो कुछ एक number डाल के लिखे होते है अगर आप check करोगे तो वो products को जादा नहीं करीदना चाहिए कि कुछ ऐसे नाम लिखे हुए है जिसको आप प्रनाउंस ही नहीं कर पा रहे है तो they are not good for you अब second बात करों तो वो यह है कि आपको serving size के उपर बहुत ध्यान से देखना चाहिए क्योंकि कुछ ऐसे ready to cook ready to eat products आते हैं जिनका serving size बहुत matter करता है like Kellogg's की cornflakes जैसे अगर मैं example दूँ आते हैं तो Kellogg's की cornflakes में like one serving is for 30 grams और हो 175 calories की है तो I am sure कि 30 grams means only 2 tablespoons तो हम 2 tablespoons conflicts तो नहीं खाने वाले हैं तो they are like hiding the things by wrong mentioning of this thing कि आपका portion size कितना होना जाहिए आपका size serving size जो है that always matter तो आप भी इस चीजों के उपर जो कि ready to cook है यह ready to eat है तो उनका serving size जरूर ध्यान से देखेगा जैसे I have given you the example of cornflakes और थर्ड चीज यह मैं बोलूँगी कि आपको love your kitchen because हमें Italian modular kitchens तो बना ली है but we need to learn the art of cooking हमें हर किसी को एक अच्छी cooking आने चाहिए so that we can cook a beautiful and healthy food in our own kitchens so kitchen की beauty है उसमें how you have loaded the ingredients like the grocery in your kitchen cupboards so अपने घर में kitchen cupboards में अच्छी ख्रीद के लेकर आईए जिनको आप खुद अपने प्यार से cook करके अपने लव्ड बन्स को खिला सकते हैं so अगले में बात करूँ कि अगर जो actors है या players है उन वो इंडोर्स तो करते हैं ऐसे products को और हमारी young generation especially या बच्चे है या young generation है तो उनके attraction ऐसे products के उपर बहुत जादा हो जाती है but I like to tell you कि जो भी actors है या players है जिन products को endorse करते हैं प्रमोट करते हैं actually they are not using those products वो उन products को इस्निमाल नहीं कर रहे होते हैं so हमें अपनी health के बारे में खुद सोचना है ना कि इस advertisement जो एक marketing fund है उसके पीछे नहीं जाना है so I hope मैं आपका कुछ चीज़े clear करने में help कर पाई होंगी इस videos के जरिए so if you really like my video please comment it, share it and gives me a really motivation to make new videos so if you want आपके किसी topic के उपन में नहीं video लेकर आँ so please mention it in the comment section thank you so much for watching me, stay blessed